और उसने देखा कि वो तो हॉस्पिटल के बैट पर था डॉक्टर उसकी रुपोर्ट्स पढ़के नर्स को बता रहे थे और अतुल की खुली आँखे देखकर डॉक्टर ने कहा अच्छा हुआ जो सही टाइम पे आपको यहां पहुचा दिया गया वरना बड़ी दिक्कत हो जाती आज अतुल को इतनी कमजोरी लग रही थी कि वो बिस्तर पर हिल भी नहीं पा रहा था उसने डॉक्टर को कुछ सेकंड देखा और उसके बाद अपने आप बेहोश हो गया जब उसे पूरी तरह होश आया तो अतुल उसी वार्ड में उसी बेट पर था उटके बैठा तो थोड़ा बेहतर लगा बात्रूम की और उटकर अतुल जैसे ही जाने को हुआ तो उसे चक्कर आने लगे लेकिन उसके बावजूद पूरी हिम्मत चुटा कर वो उस और गया अंदर हात मूद होने लगा तो अतुल को एक जानी पहचानी सी आवाज सुनाई देने लगी उसने नजर उठा कर देखा तो शीशे में ठीक अपने पीछे वो पूरी की पूरी भीड खड़ी थी जिसे उसने उस सुरंग के अंदर देखा था और जिस औरत को उसने दोड़ते और सुरंग की छट से कूटते देखा था उसने अतुल का सर पकड़ कर वोश पीसिन पर सोड सोड से मारना शुरू कर दिया और तब तक मारती रही जब तक अतुल की आँख नहीं खुल गए अतुल अब ही भी रेलवेड ट्रैक पे सुरंग के अंदर था और दूर से उसे ट्रेन आती हुई दिखाई दे रही थी अतुल की समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर ये सब हो क्या रहा है लेकिन किसी भी हालत में उसे वहां से निकलना था उसने अपना सारा सामान बैग में लिया और टॉट चलाए हुए सुरंग की दूसरी तरफ भागने लगा भागते भागते बीच रास्ते में वापस पानी टपकने की आवाज एक पार फेर से होने लगी हादों में लिया हुआ कैमरा अचानक अपने आप क्लिक करने लगा और पॉकेट में रखे आउडियो प्लेयर में रिकॉर्ड की हुई आवाजें अपने आप चलने लगी अकुन ने साफ साफ सुना कि कोई उससे कह रहा था देख कर दी तुमने पहले ही कहा था चलने जाओ लेकिन तुम नहीं माने अब साफ मिलेगी अतुल ने भागने में दिक्कत ना हो इसके वजन कम करना शुरू किया कैमरा और स्टैंड का बैग तुरंत उसने फैंक दिया और दोड़ते वक्त कैमरा उसके हाँच से गिरा और उसकी हिम्मत नहीं हुई कि उससे दुबारा उठाए क्योंकि वो वहाँ से बस अपनी जान बचा कर भागना चाता था जैसे ही कैमरा गिरा उसके बाद से और उसके पीछे से फोटो खींचने की आवाजें आती रही और फ्लैश लगा तार चमकती रही तॉर्च की बैटरी कम होने की वज़़ से दीमे दीमे चल रही थी और पीछे से कैमरा की फ्लैश लाइट से ही जितना दिख रहा था उसी में अतुल भागे जा रहा था भागते भागते अब अतुल सुरंग से निकलने ही वाला था बस कुछ और कदम ही बागी थे के अतुल ने एक बार पीछे मुड़के देखा तो कैमरा की फ्लैश में उसने देखा वही औरत दोड़ती और चीकती हुई उसकी ओरा रही थी लेकिन अतुल के मन में इस बात की शांदी थी कि अब साथ या आठ कदम में ही वो इस सुरंग से बाहर निकल जाएगा अतुल जो अब तक पीछे की ओर देखता हुआ दोड़ रहा था जब सामने बलड़ा तो सोड से एक दिवार से लड़ा और चोट खाकर पटरी पे गिर पड़ा सुरंग के बाहर निकलने का कोई भी रास्ता उसे दिखाई नहीं दे रहा था सामने उसके थी तो बस एक दिवार अतुल अपनी सारी हिम्मत हार चुका था और ठीक तब ही एक आवाज और हुई और फिर एक बार अतुल के पैर पटरियों में भज गए बातुल चलाता रहा चीकता रहा कोई है अरे कोई है अरे मदद करो प्लीज प्लीज कोई मदद करो प्लीज लेकिन उसके सुनता कौन एक बार फिर से ट्रेन के आने की आवाज आने लगी हवा की आवाज धीरे धीरे बढ़ने लगी ट्रेन और तेज आती रही और इसकी कैमरी में एक आखरी विडियो रिकॉर्ड हुआ था वो भी अतुल के पैरों के कट जाने का उस ट्रेन से आज अतुल जिंदा तो है पर पैरनॉमल रिसर्च करने की उसकी इच्छा हमीशा के लिए उस एक रात के बाद कहीं दफन हो गई बस रह गई तो उसकी ये दास्तान जो तोहराने में भी उसकी सांसे अटक जाती है हमीशा है हम्